Hello friends, this is Kirti and welcome to my channel positive path with Kirti. Rainy season आ गया है और अभी बिल्कुल सही समय है कि न्यू गार्डनर्स नर्सरी जाएँ और वहाँ से प्लांट परचेस करके लाएँ। लेकिन क्या होता है कि नर्सरी में तो प्लांट बिल्कुल हेल्दी था और बहुत हेल्दी प्लांट हमने देख के लाया था, पर हमारे घर आते आते एक वीक होते होते वो प्लांट डेड हो जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं बिल्कुल बेसिक से बताऊँगी कि क्यों वो प्लांट डेड हो जाते हैं और नर्सरी से लाए हुए प्लांट को किस तरीके से अपने गार्डन में, अपने टेरेस पे, बालकनी में हम ग्रो कर सकते हैं और उनसे अच्छी से अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग पा सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी प्लांट आपने खरीद के लाया है उसे बिल्कुल तुरंत आते के साथ आप रिपोर्ट ना करें। उसे कुछ दिनों के लिए, एक या दो दिन के लिए आप अपने घर के हिसाब से ढलने का मौका दें। धीरे धीरे जब प्लांट एक दो दिन में आपके घर के इन्वायरमेंट के हिसाब से, वातावरण के हिसाब से ढल जाएगा, तभी आप उसे दूसरे पॉट में रिपोर्ट करें। जैसे हम होते हैं, नई जगह पे जाने के बाद हमें भी थोड़ा एडजस्ट करने में टाइम लगता है, वैसे ही हमारे प्लांट भी होते हैं, उन्हें भी नर्सरी से हमारे घर में बिल्कुल अलग माहौल मिलता है। तो वैसे में उन्हें ढलने का मौका दें, तभी उन्हें रिपोर्टिंग करें। यहाँ पे मैंने 10 इंच का प्लास्टिक का पॉट लिया है। आप चाहें तो क्ले पॉट यानी मिट्टी के जो गमले होते हैं या फिर सीमेंट के जो पॉट आते हैं वो भी ले सकते हैं। मेरी बालकनी काफ़ी ऊपर वाले फ्लोर पे है, तो इसीलिए मैं नहीं चाहती कि मेरे बालकनी में बहुत ज़्यादा लोड आए और क्ले पॉट और सीमेंट के पॉट काफ़ी हेवी होते हैं, इसलिए मैंने ये प्लास्टिक का पॉट लिया है। तो अभी पॉट में आपने देखा कि किसी तरह का कोई ड्रेनेज होल नहीं बना है। तो ड्रेनेज होल बनाने के लिए स्क्रू ड्राइवर तो आपके घर में होगा ही, तो स्क्रू ड्राइवर को इस तरीके से गैस पे गर्म करें और बिल्कुल आराम से जब जब आप इसे टच करेंगे जहाँ पे भी, तो वहाँ पे आ, ये होल बिल्कुल बनते चला जाएगा और धीरे धीरे करके पूरे पॉट में मैं इस तरीके से होल बना लूंगी। तो हमारा ड्रेनेज होल बनके तैयार है। और अब ड्रेनेज होल बनने के बाद आप क्या करें कि ये देखिए मैंने दिए के टुकड़े लिए हैं। आप गमले के टुकड़े भी ले सकते हैं, कंस्ट्रक्शन साइट पे जो बजरी मिलती है उसे भी ले सकते हैं, या फिर पत्थर के टुकड़े पेबल्स को भी आप ले सकते हैं। उन्हें बस ड्रेनेज होल पे रख देना है। तो दिए के टुकड़े को जो ऊपर की तरफ, जो ऊपर की सतह होती है उसे ऊपर ही की तरफ रखें, नीचे की तरफ ना रखें, ताकि ये जो ड्रेनेज होल है उससे सही तरीके से एरिएशन हो तो रूट्स को भी हवा मिलती रहेगी। और जब आप अपने पॉट में वाटरिंग करेंगे तो एक्सेस वाटर ही ड्रेन आउट होगा, उसमें से मिट्टी बाहर नहीं निकलेगी। ये देखिए इस तरीके की थैली बहुत इजीली अब मिल रही है मार्केट में, कपड़े की थैली है। तो अगर अब आपके पास इस तरह से पेबल्स या स्टोन नहीं है तो इस तरीके की थैली को भी आप यूज कर सकते हैं कि बहुत इजीली डिकम्पोज्ड हो जाता है। तो या तो पेबल्स या तो इस तरीके की थैली, दोनों में से एक चीज को ही आप यूज करें।
ये मैं आपको दिखा रही हूँ पॉटिंग मिक्स बनाने का तरीका। एक हिस्सा लिया है मैंने सैंड सैंड जो आपको कंस्ट्रक्शन साइट पे मिल जाता है। एक हिस्सा गार्डन सॉइल गार्डन सॉइल का मतलब आपके एरिया की जो भी मिट्टी है वो गार्डन सॉइल को आपको लेना है। और एक हिस्सा आपको लीफ कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट या फिर ये गोबर की खाद मैंने ली है, तो इन तीनों को बराबर मात्रा में आपको ले लेना है। एक अच्छे पॉटिंग मिक्स से ही आपके प्लांट की ग्रोथ डिपेंड करती है। यहाँ पे देखिए एक स्पून मैंने नीम खली ली है, ये नीम खली है तो नीम खली से आपकी मिट्टी में जितने भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी होगी उसको ये पूरा करेगा और किसी तरह की कोई फंगस या फिर किसी तरह की कोई इन्फेक्शन को आपकी मिट्टी में नहीं लगने देगा। यहाँ पे मैंने ये कोकोपीट लिया है। कोकोपीट बेसिकली नारियल का जो फाइबर होता है ये कोकोपीट है। नारियल का जो छिलके का जो फाइबर निकलता है वो कोकोपीट होता है और इसे जब आप अपने पॉटिंग मिक्स में मिलाएँगे तो काफ़ी वेल ड्रेन पॉटिंग मिक्स तैयार होगा और बहुत अच्छे तरीके से आपके रूट्स को भी सांस लेने के लिए, ब्रीथ करने के लिए जगह मिलेगी। तो इन पॉटिंग मिक्स को मिला के मैंने इस पॉट में भर लिया है और ये देखिए प्लास्टिक से मैंने, प्लास्टिक में ये पॉट था तो प्लास्टिक को कट करके मैंने बाहर निकाल लिया और साइड साइड की जो मिट्टी है, साइड की मिट्टी को बिल्कुल धीरे धीरे हाथों से इसे निकालना है। अगर मिट्टी चिकनी है, अगर आप देखेंगे कि मिट्टी बहुत चिकनी है तो उसे बिल्कुल अलग कर दें, लेकिन मैं देख रही हूँ काफ़ी सैंडी सॉइल है और मिट्टी अच्छी है तो मैं बहुत ज़्यादा इसे छेड़ूँगी नहीं, बस नीचे से आप बिल्कुल हटा लें मिट्टी को, तो रूट बॉल इसकी ना छेड़ें प्लांट की, और इसे बस बिल्कुल अपने पॉट के सेंटर में रख देना है और सेंटर में रख के जो पॉटिंग मिक्स है उसे अच्छे तरीके से भर लेना है और प्लांट को अच्छे तरीके से पॉटिंग मिक्स से कवर कर लेना है। दोनों हाथों से अच्छे तरीके से प्रेस करें सॉइल को और प्लांट को सेटल कर दें। ये प्लांट मुझे पॉट में रिसीव हुआ है, वो जो प्लांट था वो पॉली बैग में था। तो पॉट से किस तरीके से आप अपने प्लांट को निकालेंगे, तो खींच के बिल्कुल ना निकालें, बस थोड़ा सा पॉट को टेढ़ा करें और किसी भी चीज को आप इस तरह से ठोकेंगे। आधे घंटे पहले मैंने थोड़ा सा पानी दिया था इस पॉट में, तो बहुत ईजिली देखिए प्लांट निकल जाएगा पॉट से बाहर। और रूट्स देखिए कितनी ज्यादा डेवलप है इसमें। तो ये रूट्स को पहले मैं हटाऊँगी, तो इसे रूट ट्रिमिंग कहा जाता है। साइड की मिट्टी मैंने हटा ली है और एक्सेस जो रूट हैं उन्हें बस कट कर लिया है। प्लांट का जो रूट बॉल है उसे मैंने बिल्कुल भी टच नहीं किया है।
दोनों प्लांट मेरे ट्रांसप्लांट हो गए हैं और ट्रांसप्लांट करने के बाद बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल आपको अपने प्लांट में पानी देना है, पॉट में पानी देना है और दो से तीन दिनों तक इन्हें डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है। कहीं ऐसी जगह रखें जहाँ पे शेड मिले प्लांट को, क्योंकि प्लांट ऑलरेडी ट्रांसप्लांट शॉक में है। तो प्लांट जब अपनी लीव्स को झुका दे ट्रांसप्लांट करने के बाद तो आप समझिए कि प्लांट ट्रांसप्लांट शॉक में है। धीरे धीरे जब आपका प्लांट रिकवर हो जाएगा तीन से चार दिनों में, उसके बाद ही आप उसे सनलाइट में रखें। तो इन टिप्स के साथ अगर आप अपने प्लांट को रिपोर्ट करते हैं तो आपका प्लांट आपके गार्डन में बना भी रहेगा और अच्छे तरीके से ग्रो भी करते रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then bye, take care, happy gardening.